दोस्तो जंगल एक ऐसी दुनिया है जहाँ पर आपको विबिन प्रकार के जानवर देखने को मिल जाएंगे जिसमें से कही जानवर तो अपने आप में ही काफी जादा आकरमक सबाओ के होते हैं उनहीं जानवरों में से एक अपार सकती से भरपूर गोरिला जो की गुस्ता आने पर यह नहीं देखता के सामने कौन है आखिर क्या होगा जब इसका सामना जंगल के राजा सेर से करवाया जाए जानेंगे आखिर इन दोनों खूखार जानवरों में से अगर लड़ाई करवाई जाए तो जीत किसकी होगी जानेंगे इस वीडियो में तो बने रहे हमारे साथ तो दोस्तों सबसे पहले शुरुआत करते हैं गोरिला से यूँ तो अफरिका को खूखार जानवरों का अड़ा माना जाता है लेकिन यहाँ पर कुछ जगए एसी है जहाँ पर कुछ खास जानवरों का ही राज चलता है जैसे की African Dance Forest अफरिका में रहने वाले सबसे खूखार जानवरों की बात की जाए तो सबसे पहला नाम African Gorilla का ही आता है Gorilla अपने इलाके और अपने साथियों के लिए यह किसी भी हद तक जा सकता है चाहे इसे अपनी जान ही क्यों ना गवानी पड़े Great Apes की इस परजाती के अनोखे जानवर के सरीर का रंग काले और भूरे रंग से धका हुआ होता है इनके आगे के हाथ पेरों के मुकाबले काफी जादा बड़े होते हैं जब यह दानव अपने पेरों पर खड़ा होता है तो इसकी कुल लंबाई 6 फीट के आसपास हो सकती है वहीं पर गोरिला के वजन की बात की जाए तो यह लगबग 300 किलो ग्राम के आसपास बारी हो सकता है साथ ही इसके सरीर की चमड़ी काफी शक्त होती है जिसकी वज़े से छोटे मोटे जानवरों द्वारा दिये गए घावों का इस पर कुछ भी असर नहीं पड़ता एक वेक्स गोरिला जाना जाता है तो इसकी बेशुमार ताकत के लिए ही एक वेक्स गोरिले में कम से कम 10 ताकतवर आदियों की शक्ती होती है जिससे आप यह अंदाजा लगा सकते हैं कि यह कितना जादा ताकतवर हो सकता है ताकत के साथ साथ यह जीव काफी बुद्धिमान भी होता है साथ ही यह दोड़ने के मामले में भी काफी जादा माहिर होते हैं दोस्तो आप यह सुनकर चोक जाओगे कि एक व्यक्स गोरिला एक दिन में कम से कम 30 किलो ग्राम तक खाना खा सकता है तो दोस्तो हमने गोरिला के बारे में काफी जादा जानकारिया जानी अब हम इसी के साथ जंगल के राजा शेर के बारे में भी बात कर लेते हैं दोस्तो यह बात तो आप सभी को पता है कि जंगल का राजा शेर को कहा जाता है जंगल के राजा शेर में शाषक के सभी गुण मोजूर होते हैं यह अच्छा सिकारी होने के साथ ही बुद्धिमान जीव भी है शेर एक सामाजिक प्राणी होता है क्योंकि यह अपने परिवार और अपने जंड के साथ ही रहना पसंद करता है जब यह किसी जानवर पर आग कर्मन या हमला करता है तो यह अपने पूरे जंड के साथ ही उसका सिकार करते हैं तो दोस्तों अब इसी के साथ इसकी साररिक विशेस्ताओं के बारे में भी बात कर लेते हैं एक वेक सेर की लंबाई 7-8 फीट के आसपास हो सकती है जहां पर इनके सरीर के वजन की बात की जाए तो यह 200 किलोग्राम के आसपास बारी हो सकते हैं साथ ही इनके मुव में दो काफी नुकिले दाद भी पाए जाते हैं जो की 2.5 इंच के आसपास लंबे होते हैं और काफी जादा नुकिले भी होते हैं नुकिले होने की वज़े से यह सिकार में काफी जादा मददगार भी होते हैं दोस्तों इसके भागने की गति के बारे में भी बात कर लेते हैं दोड़ने के मामले में एक व्यक सेर 60 किलोमेटर पड़ते किंटिक रफ्तार से दोड़ सकता है जंगल के इस राजा के पंजे बुद्धी और ताकत के बल पर अपने से तीन गुना बड़े सिकार का भी आसानी से सिकार कर लेते हैं और उनको आसानी से मोट के घाट उतारने में शक्षम होते हैं तो दोस्तों हमने इन दोनों जानवरों के बारे में काफी ज़्यादा जानकर या जान ली है तो अब हम आते हैं अपने फाइनल डिसीजन पर ओवरॉल देखा जाए लाइन और गोरिला में जब लड़ाई करवाई जाए तो इस लड़ाई का निरने लेना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि दोनों ही ताकट के मामले में काफी ज्यादा शक्तिशाली है पर जब बात व तो रिला किसी वस्तू यानी पत्थर लकडी आदी से सेर पर वार कर दे तो सेर को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है